कुरान के बारे में अगर मुहमत साब की शिक्षाओं पर मनन किया जाए हर शास्त में हर गरंत में चाहे किसी भी समाज का क्यों नहीं हो तो कुरान की शिक्षाओं पर मनन किया जाए तो दो बाते उनमें सबसे एहम है पहली मौम्मत साब की शिक्षाएं किसी भी एक देश या एक धरम के लिए नहीं है सब के लिए हैं और दूसरी जो उनकी शिक्षाएं हैं आज से डेट हजार साल पहले जितनी वो प्रासंगिक थी आज भी उतनी ही प्रासंगिक है जीवन का कोई पहलू ऐसा नहीं जिसे बैतर बनाने अच्छाई को स्विकार करने के लिए मौम्मत साब ने कोई संदेश न दिया हो कुरान में उनकी वाते इंसानों को सच की राह दिखाती है अर्थशास्त भले ही ब्याज को मूलधन का किराया शुल्क या कुछ और माने लेकिन एक इसलाम धर्म ऐसा है जिसमें ब्याज को ममनू माना गया अनुचित माना गया है ब्याज को इसलाम के मताबिक ब्याज एक ऐसी विवस्ता है जो अमीर को और अमीर बनाती है और गरीब को और गरीब बनाती है दस-दस परसेंट पे लोग ब्याज पे पैसा लेते हैं शोशन का एक जरिया है पवित कुरान में इस पस्ट रूप से ब्याज को वर्जित बाना गया है इनसानों के लिए कहा गया कि इमान वालों दो गुना और चार गुना करके ब्याज मत खाया करो मालिक से डरो ब्याज खाने से बरकत खत्म हो जाती है ब्याज की कमाई से बरकत खत्म होती है इनसान के द्वारा किये गए पुन्य भी ब्याज की कमाई से खत्म हो जाते हैं धियान रखें ब्याज धन को कम करता है लेकिन दान पुन्य से धन कभी भी कम नहीं होता है तो जो लोग ब्याज हासिल करने का निश्य कर चुके हैं और उसके लिए बहाने बनाते हैं तो ये एक शैतानी धोका है जो लोग ब्याज लेने को सई कारोबार साबित करने की कोशिश करते हैं घर बैठे रहेंगे ब्याज पर पैसा खाएगे और लोगों को भी यकिन दिलाते हैं कि ब्याज लेना उचित है तो ऐसे लोग भी इसी प्रकार के शैतानी धोके के शिकार होते हैं जो लोग ब्याज खाते हैं उनके बारे में कहा गया कि वे कयामत के दिन खड़े नहीं हो सकते उसी तरीके से जीसे किसी को शैतान ने च्छू कर पागल कर दिया हूँ यह इसलिए क्योंकि वे कहा करते थे कि वेपार भी तो ब्याज के समानी है अपनी बात को सई ठहराना कुरान में वेपार को वेद माना गया लेकिन ब्याज को पूरी तरीके से अवेद कुरान में संदेश दिया गया है कि जो लोग इस हिदायत के बाद ब्याज लेना बंद कर देंगे उनका जो मामला है वो हुजूर को सुपुर्द है लेकिन तमाम जानकारी के बावजूद जो नहीं समलेंगे जिनोंने ब्याज लेना जारी रखा उसके लिए आगे नार्खिये जीवन है और उसकी कोई मुक्ती नहीं तो मालिक से डरिये और जो कुछ भी ब्याज में शेश रह गया हो उसे छोड़ दीजी यदि तुम सच्चे दिल से इमान रखते हो ना तुम खुद जुल्म करो ना तुम दूसरों के उपर जुल्म करो अगर तुमार पास बहुत जादा धन है तो जरुत मन लोगों को कर्ज दो उन्हें वापसी के लिए इतना समय दो कि कर्जदार इंसान उसे आसानी से वापिस लुटा सके किसी वास्तवी को